Here we continue our story that is chapter 2 Mother Magpie. Okay. So Mother Magpie जो स्टोरी है उसकी हम कंटिन्यूटी करेंगे क्योंकि दो पेज हम इसके पहले पढ़ चुके हैं। But Mother Magpie wasn't finish yet. Mother Magpie ने बहुत सारी चिड़ियों को घोंसला बनाना सिखाया, लेकिन सब चिड़ियों ने क्या किया, थोड़े थोड़े सीख के सब उड़ गई। किसी ने भी पूरा देखा ही नहीं कि मदर मैगपी कैसे घोंसला बनाती हैं। तो यहाँ पर कह रही है Mother Magpie wasn't finish yet. अभी तक मदर मैगपी की जो घोंसला बनाना था वो पूरा हुआ ही नहीं था। She took some feathers and soft grass and lined the nest very nicely with it. और लास्ट में, अंत में उसने घोंसले के ऊपर पंख लगाया, क्योंकि पंख बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट होता है ताकि उनके जो बेबीज़ हैं, बच्चे हैं, उनको चुभे नहीं तिनका। That's why she put some feathers and soft grass. नरम नरम से घास और पंखों को उस घोंसले में डाला बहुत अच्छे से। That suits me cried Starling. और फिर इसे देख के स्टर्निंग बर्ड ने कहा कि अच्छा, ये तो बहुत अच्छा है, मैं इसी आइडिया से घोंसला बनाया करूँगी। एंड फ्लू it off, और वो वहाँ से उड़ गई। Off it flew. And so Starling, और इस तरह से ही जो स्टर्निंग चिड़िया है वो अपना घोंसला बनाया करती है। Very comfortable for their babies, आरामदायक होती है उनके बच्चों के लिए, क्योंकि इन्होंने बताया कि पंख और घास से बनाती है। सो पंख भी नरम है, घास भी नरम है, दोनों चीज़ें सॉफ्ट है। So obviously this is comfortable. Comfortable means आरामदायक। सो इट वेंट, और वह वहाँ से उड़ गई। Every bird taking away some knowledge, और फिर देखो धीरे धीरे सारी चिड़िया जो है वह थोड़े थोड़े से सीख के उड़ती चली गई। जैसे कि मान लो टीचर क्लास में पढ़ा रहे हैं और आप हो कि सुनोगे नहीं, मुझे तो आता है, थोड़े से सुन के ही आपने कह दिया मुझे तो आता है, ठीक है। तो ऐसे नहीं होता है, जब तक पूरा कहानी ख़त्म नहीं होता है पूरे अटेंशन से सुनना चाहिए। तो यहाँ पर भी कि जो चिड़िया थी उन्होंने पूरा घोंसला देखा ही नहीं, किसी ने मिट्टी देखा और तिनका देखा, देख के उड़ गए। किसी ने दो बार तिनका देखा, मिट्टी देखा, उड़ गए। किसी ने सिर्फ पंख और फेदर को देखा, उसको देख के उड़ गए कि घोंसला ऐसे बनाते हैं, लेकिन ऐसे नहीं बनाते हैं। मदर मैगपी ने कितने मेहनत से इतने सारे चीज़ों से घोंसले को बनाया है। See, to build the nest, but none of them waiting till the end. लेकिन किसी भी चिड़िया में इतने पेशेंस नहीं थे कि वो अंत तक रुके और देखे कि मदर मैगपी किस तरह से घोंसला बनाती हैं।
Meanwhile Mother Magpie went on working और मदर मैकपी जो थी वह घोंसला बनाने में इतने व्यस्त थी कि वह अपने काम के अलावा और कुछ उसे दिख ही नहीं रहा था। वह काम किए जा रही थी, मीन्स घोंसला बनाने में इतने व्यस्त थी, वर्किंग एंड वर्किंग, ठीक है, विदाउट लुकिंग अप, या देख नहीं रही थी कि कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा है, लेकिन उसकी काम है घोंसला बनाना और उसे लग रहा था कि सारी चिड़िया अभी तक बैठी हुई हैं और उसे घोंसला बनाते हुए देख रही हैं, लेकिन अभी तक कोई भी चिड़िया नहीं थी, सब उड़ चुकी थी। So until the only bird sitting there was was the turtle bird, was the turtle bird. अंत तक जो चिड़िया बैठी हुई थी वो कौन सी थी? Turtle dove. Okay, now the turtle dove don't paid any attention. लेकिन जो चिड़िया बैठी हुई थी ना उसने कुछ भी ध्यान नहीं दिया। ऐसा मान लो कि क्लास में बहुत सारे इंटेलिजेंट बच्चे हैं और एक बेवकूफ़ बच्चा भी है, ठीक है, तो सारे बच्चे बैठे हैं एक साथ। तो जो इंटेलिजेंट है उन्होंने कहा कि मुझे तो पता है, मुझे तो पता है, और सारे क्लास से बाहर चले गए। और अंत में एक बच्चा ही बैठा था जो कि उसको तो पढ़ने में मन ही नहीं लगता है, ठीक है, और वही क्लास में अकेला बैठा रहा और बाकी सारे क्लास से बाहर चले गए। ऐसा ही इस मदर मैकपी बर्ड के साथ हुआ। सारे चिड़िया उड़ गए और अंत में एक ही टर्टल डव बैठे हुए थे, जिसे तो कुछ पता ही नहीं है, वो तो सिर्फ बैठे हुए बैठे हुए ध्यान ही नहीं दे रहे, कुछ भी देख ही नहीं रहे। वो सिर्फ एक बात पे ध्यान दे रही है, क्या कि वह डव जो मदर मैकपी है वो क्या बोल रही है, वह सिर्फ उनके शब्दों को रिपीट कर रही हैं। See it only keep on repeating its silly cry. <laughs> वह सिर्फ एक ही बात को रिपीट कर रही है, take two Tuffy, take twos. हम कुछ काम करते हैं ना तो ऐसे बोलते हैं कि इसको ऐसे दो लेना है, दो लेना है, दो तिनका लेना है। तो इस तरह से मदर मैकपी रिपीट कर रही थी कि दो तिनके लेने हैं, फिर दो लेना है, फिर दो लेना है। तो जो टर्टल डव थी उसने कुछ भी सुना नहीं कि कैसे घोंसला बनाते हैं, उसे सिर्फ यही बात याद रहा कि take two Tuffy, take two. Mother Magpie heard this cry just as she was putting a twig across. और मदर मैकपी ने उस टर्टल डव की आवाज़ सुनी जब वह तिनकों को घोंसले में लगा रही थी। So she said, one is enough. So उसे लगा कि शायद और भी चिड़िया होंगी, खैर एक ही आवाज़ आ रही है। उसने कहा कि कोई बात नहीं, कम से कम एक चिड़िया तो है मेरी घोंसला बनाते हुए देखने के लिए। But the turtle kept on saying, Take two Tuffy take two लेकिन वह बार बार इस बात को रिपीट कर रही थी, जिससे कि मदर मैकपी एंग्री हो गई, गुस्सा हो गई। अगर कोई आपके बातों को बार बार रिपीट करेगा तो गुस्सा आता है। तो उसी तरह से मदर मैकपी को भी बहुत गुस्सा आ गया। सी एंग्री एंग्री मीन्स गुस्सा होना। मदर मैकपी बहुत गुस्सा हो गई and said once enough I tell you बस एक बार ही रिपीट करो बार बार बोलने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप लोग कभी कभी जब मैं पढ़ाती रहती हूँ बीच बीच में बोलने लगती हूँ तो मैं बोलती हूँ, बस एक बार ही बोलो और ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो सेम थिंग मदर मैकपी को बहुत गुस्सा आया और उसने टर्टल डव को डांट लगा दिया। कहा कि इतने बार बोलने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बोलने से हो जाता है। वंस एनफ एक बार काफ़ी है। Still the turtle dove cried लेकिन तब भी टर्टल डव सुने ही नहीं और वो रिपीट किए जा रहे। Take two Tuffy take twos ठीक है, अब मदर मैकपी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और फिर finally mother magpie looked up और फिर उसने जब अपना सर उठा के देखा कि देखो तो ज़रा कि कितने चिड़िया हैं मेरे घोंसला देखने के लिए। एंड सॉ नो बडी तब उसने देखा कि पेड़ पे तो कोई भी चिड़िया नहीं है, बस एक ही बेवकूफ़ टर्टल बैठा हुआ है जो मुझे परेशान कर रहा है, बाकी तो कोई भी चिड़िया नहीं है। Near her but still turtle dove she got so angry और उसे इतना गुस्सा आया that she flew away वो वहाँ से उड़ गई और फिर उसने किसी को भी घोंसला बनाना सिखाया ही नहीं। She never taught the birds how to build the nest again ठीक है, दोबारा क्योंकि ये सारी चिड़ियों ने रिक्वेस्ट किया था मदर मैकपी से कि हमें घोंसला बनाना सिखा दो। और तब मदर मैकपी ने कहा था कि हाँ सिखाऊँगी। और जब वह सिखाने लगी तो कोई भी चिड़िया है ही नहीं देखने को। तो अब गुस्सा तो आना ही था। तो मदर मैकपी को बहुत गुस्सा आया और वह भी पेड़ छोड़ के उड़ गई और दोबारा कभी भी किसी भी चिड़िया को घोंसला बनाना नहीं सिखाई। And that is why different birds build their nest differently और यही वजह है कि सारी चिड़िया अलग अलग तरीके के घोंसला बनाती हैं। कभी देखोगे स्पैरो के कि छोटे से घोंसले होते हैं, कौवे के भी छोटे से मतलब पत्ते के या फिर झाड़ के कुछ भी बना देते हैं। तो इस टाइप की सारी चिड़िया क्या है अलग अलग तरीके के घोंसला बनाती है जो भद्दा सा दिखता है, इनकम्प्लीट दिखता है, क्योंकि उन लोगों ने मदर मैकपी से घोंसला बनाना ठीक से सीखा ही नहीं। Okay, up to this in this story, bye and have a nice day.